हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr Prabhat Kumar है और मैं BRM College Munger में Political Science का Assistant Professor हूँ। आज मैं आप लोगों के सामने लोक प्रशासन और निजी प्रशासन के बीच के तुलनात्मक अध्ययन के टॉपिक को लेकर आया हूँ। यह जो टॉपिक है ये BA Political Science Part 3 के ऑनर्स स्टूडेंट्स के लिए उपयोगी है। तो आइए आज हम लोग लोक प्रशासन और निजी प्रशासन के बीच के तुलनात्मक अध्ययन को देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग लोक प्रशासन के बारे में थोड़ा जान लें। तो लोक प्रशासन अध्ययन का एक ऐसा क्षेत्र है जो राज्य द्वारा तैयार की गई सार्वजनिक नीतियों और कार्यक्रमों के व्यवस्थित ढंग से प्रयोग किए जाने से संबंधित है। यह सरकार द्वारा लिए गए प्रशासनिक निर्णयों और किए गए प्रशासनिक कार्यों से संबंधित होता है। यह इस बात पर केंद्रित होता है कि जनता के लिए एक सही, अच्छा और सुरक्षित जीवन सुनिश्चित कैसे किया जाए। इसके अतिरिक्त लोक प्रशासन इस बात पर भी केंद्रित होता है कि कैसे आम जनता को सेवाएं प्रदान की जाएं। लोक प्रशासन में कई सिद्धांत शामिल होते हैं, जैसे बजट, आयोजन, योजना, नियंत्रित करना, स्टाफिंग, निर्देशन, रिपोर्टिंग आदि। इस तरह यह कहा जा सकता है कि लोक प्रशासन एक गैर राजनीतिक सार्वजनिक नौकरशाही होती है जो एक कानूनी ढांचे के अंतर्गत काम करती है। इसके अतिरिक्त लोक प्रशासन सरकार के कानूनों, नीतियों, उद्देश्यों, जनहित के कार्यक्रमों से संबंधित होता है। सरकार के अलग-अलग अंग यानी विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका और उनके एक दूसरे के साथ के संबंध, ये सब लोक प्रशासन में शामिल होते हैं। अब हम लोग थोड़ा निजी प्रशासन के बारे में जान लें। तो निजी प्रशासन निजी और व्यावसायिक उद्यमों का संगठन और प्रबंधन होता है। निजी प्रशासन का उद्देश्य लाभ कमाना होता है। यह कार्य निजी लोगों के समूह द्वारा किया जाता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि निजी प्रशासन एक व्यावसायिक क्रिया प्रणाली है और यह गैर राजनीतिक होती है। निजी प्रशासन में निजी संगठन के प्रबंधन के द्वारा लिए गए निर्णयों और बनाए गए कार्यक्रमों की योजना, उसके आयोजन, क्रियान्वयन, समन्वय और नियंत्रण जैसे गुणों का समावेश होता है। निजी प्रशासन संगठन के आर्थिक उद्देश्यों को ध्यान में रखकर काम करता है। इसमें संगठन के कर्मचारियों, ग्राहकों की भागीदारी और इन सब के माध्यम से व्यावसायिक संगठन के आर्थिक उद्देश्यों को किस तरह पूरा किया जाए, इस पर ध्यान दिया जाता है। हम लोगों ने लोक प्रशासन और निजी प्रशासन की अवधारणा को अलग-अलग देखा। अब हम लोग लोक प्रशासन और निजी प्रशासन के बीच के अंतर को देखते हैं। तो लोक प्रशासन और निजी प्रशासन में निम्नलिखित अंतर पाए जाते हैं। लोक प्रशासन सरकार द्वारा निर्धारित उद्देश्यों को पूरा करने के लिए प्रतिबद्ध रहता है और यह राज्य के कार्यक्रमों को अच्छे और सुव्यवस्थित ढंग से संचालित करने के प्रति अग्रसर होता है। दूसरी ओर निजी प्रशासन एक निजी व्यावसायिक संगठन के कार्यों का संचालन और प्रबंधन करता है। आगे देखते हैं, लोक प्रशासन को एक राजनीतिक प्रक्रिया के संदर्भ में हम देख सकते हैं। दूसरी ओर निजी प्रशासन को पूरी तरह से एक व्यावसायिक गतिविधि के रूप में परिभाषित किया जाता है। लोक प्रशासन सरकारी संरचना के अंतर्गत रहकर कार्य करता है, जबकि दूसरी ओर निजी प्रशासन का अपना एक संगठन और प्रबंधन होता है जो सरकारी संरचना से भिन्न होता है। लोक प्रशासन और निजी प्रशासन के बीच के अंतर को हम आगे देखते हैं। तो लोक प्रशासन नौकरशाही ढांचे के अंतर्गत काम करता है, जबकि निजी प्रशासन का काम करने का तरीका बहुत ही पेशेवर किस्म का होता है। लोक प्रशासन के निर्णय लेने का आधार सार्वजनिक हित होता है, जबकि निजी प्रशासन एकाधिकारवादी निर्णय का प्रयोग करता है, जिसका उद्देश्य निजी लाभ होता है। लोक प्रशासन के आय का स्रोत जनता द्वारा दिए गए शुल्क, कर, दंड, राजस्व और अन्य गतिविधियाँ होती हैं, जबकि निजी प्रशासन के अंतर्गत आय का स्रोत उसके कार्य संचालन और व्यावसायिक गतिविधियों पर आधारित होता है। इसके अलावा लोक प्रशासन लोक कल्याण के लक्ष्य को ध्यान में रखकर काम करता है, जबकि निजी प्रशासन आर्थिक लाभ को ध्यान में रखकर निर्णय लेता है। इसके अतिरिक्त लोक प्रशासन और निजी प्रशासन में यह भी अंतर है कि लोक प्रशासन के अधिकारीगण आम जनता के प्रति जिम्मेदार और जवाबदेह होते हैं, जबकि निजी प्रशासन के कर्मचारियों की जवाबदेही अपने ही संगठन के मालिक के प्रति होती है। तो इस प्रकार लोक प्रशासन और निजी प्रशासन के बीच के संबंधों, उसके अंतर को देखने के बाद हमें यह कुल मिलाकर समझ में आता है कि निजी प्रशासन एक निजी व्यावसायिक प्रक्रिया है, इसलिए यह निजी लाभ के प्रति अग्रसर और सचेत रहता है।
दूसरी ओर लोक प्रशासन एक सरकारी और नौकरशाही के ढांचे के अंतर्गत संचालित होता है और इसका उद्देश्य सार्वजनिक हित होता है। हालांकि दोनों ही संगठन अपने अपने तरीके से समाज के विकास और लाभ में योगदान करते हैं। तो इस प्रकार आज हम लोगों ने लोक प्रशासन और निजी प्रशासन को समझा। मैं अगली बार एक नया टॉपिक लेकर के आप लोगों के सामने फिर उपस्थित होऊंगा। धन्यवाद।